खास बात क्या है ना, यहाँ की बहुत नॉलेज है Nainital की। झील के किनारों की सतह पे मछलियाँ यहाँ पर दिखाई दे रही हैं और ये है हज़ारों की संख्या में है। मैं थोड़ा यहाँ पर BOATING, अच्छा भुवन भैया आई है देखिए सामने ये। तो यहाँ पर आज टूरिस्ट काफ़ी हैं क्योंकि यहाँ पर बहुत आ, तो चलिए हम लोग चलते हैं इस तरफ। पंत पार्क जा रहा है, निकासी के लिए कोई व्यवस्था नहीं हो रही है, तो इस जगह पे कोई बड़ा हादसा कभी दोनों ही लगी हुई है। यहाँ पर अलग अलग टाइमिंग्स होगी, तो आप लोग ऑनलाइन पता कर। हेलो दोस्तों, आज है बारह अगस्त और दिन है शनिवार का। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे मैं छाता लेके खड़ा हूँ झील के किनारे और यहाँ पर जो है Nainital में बारिश हो रही है। कल रात से बारिश हो रही है, कभी हल्की होती है कभी तेज़ हो रही है। अभी जो हो रही है बहुत हल्की हल्की फुहारें जिसे कह सकते हैं, फुहारें पड़ रही हैं। और अभी समय जो है पौने एक बजे का हो रहा है। तो Nainital का मौसम कुछ इस तरह का है। आज जो है Nainital में काफ़ी टूरिस्ट मुझे दिखाई दे रहे हैं क्योंकि वीकेंड है, सैटरडे का दिन है, इसकी वजह से काफ़ी सारे टूरिस्ट जो है दिखाई दे रहे हैं Nainital में। मैं बैक कैमरे में आपको लेके चलता हूं और दिखाता हूं कि किस तरह का खूबसूरत सा Nainital का मौसम हो रहा है। तो ये देखिए दोस्तों, मैं हूँ झील के किनारे और आज यहाँ पर है बारिश में भी जो टूरिस्ट है वो यहाँ पर BOATING करने के लिए हमें दिख रहे हैं, देखे जा रहे हैं। तो देखिए छाता लेके भी यहाँ पर एक कपल है और ऐसे छाता लेके ही आपने Nainital आना चाहिए, छाता ले लेनी चाहिए क्योंकि बारिश जो है कभी भी तेज़ हो जाती है, कभी हल्की हो जाती है। फ़िलहाल तो इस मौसम में इंजॉय करने वाला है क्योंकि हल्की हल्की, जैसे कि मैं बता रहा हूँ आपको, हल्की हल्की फुहारें पड़ रही हैं। तो इस तरह का कुछ मौसम है। सामने मुख्तार भाई भी मुझे दिखाई दे रहे थे जिनके नाव में पिछले कुछ दिनों पहले हमने नौकायन किया था। तो देखिए नाव यहाँ पर निकल चुकी है। तो बढ़िया सा मौसम है, सबको जो है लाइफ जैकेट पहननी है, कंपलसरी है। देख रहे आप लोग देख रहे होंगे हर किसी ने लाइफ जैकेट पहनी है, तो लाइफ जैकेट पहनना कंपलसरी है। सामने वाली तरफ आपको दिखाऊँ तो देखिए इस तरफ जो कोहरा भी दिखाई दे रहा है, बारिश भी पड़ रही है। और ये देखिए तो बहुत ज़्यादा नाव तो नहीं है झील में, आ, कम ही नाव है। और इस तरफ अगर आपको दिखाता हूँ, देखिए टिकट काउंटर है जहाँ से अगर पैडल बोट यहाँ पर दिखाई दे रही है आपको, तो अगर पैडल बोट आपको लेनी है तो चार सीटर जो होती है, एक तो चार सीटर होती है, एक दो सीटर होती है। जैसे ये जो दिख रही है दो सीटर है और उस पीछे वाली जो है वो चार सीटर है। तो चार सीटर का जो किराया होता है दोस्तों चार सौ बीस रुपये होता है एक घंटे का, और तीन और दो सीटर का जो होता है उस उसका तीन सौ बीस रुपये होता है। तो दो लोग बैठ सकते हैं, चार लोग बैठ सकते हैं, चार सौ बीस रुपये या तीन सौ बीस रुपये देके। तो इस तरह का पैडल बोट का किराया है। तो फुहारें मुझे पता नहीं नज़र आ रही हैं या नहीं आ रही हैं यहाँ पर वीडियो में, तो बहुत हल्की हल्की सी फुहारें पड़ रही हैं, बहुत बढ़िया सा लग रहा है। देखिए नाव यहाँ पर जा रही है तो बड़ा खूबसूरत सा ही लग रहा है। मैं थोड़ा सा जूम करके दिखाना चाहूँगा आप लोगों को। तो ये देखिए फुहारें कुछ इस तरह से यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। छाता लेके ये लोग BOATING कर रहे हैं, बहुत बढ़िया लग रहा है और बहुत सुंदर सा ये व्यू है। देखिए कुछ टूरिस्ट यहाँ से भी निकले हैं हर हर महादेव करते हुए। तो ये देखिए ये बड़ा यहाँ पर अच्छा है, इन लोगों के पास हालांकि छाता नहीं है तो इनको दिक्कत तो होगी ज़रूर। तो मैं थोड़ा सा इस तरफ लेके चलता हूँ आपको। तो देखिए मैं झील के किनारे इस तरफ आया हूँ और यहाँ पर जो है लोग निकल चुके हैं। बड़ा सा अच्छा सा लग रहा है, पानी का बिल्कुल वाटर लेवल जो है पूरा ऊपर तक है और बहुत ही सुंदर यहाँ पर लग रहा है। तो देखिए पूरा जो झील का जलस्तर है एकदम पूरा भर चुका है। बहुत सारे लोग BOATING करने के लिए जा रहे हैं इस मौसम में, और इस मौसम में BOATING करने का आनंद ही कुछ और है। तो दोस्तों यहाँ पर आप जानते हैं मुख्तार भाई को। तो मुख्तार भाई कैसे हैं?
हेलो दोस्तों, बढ़िया है सर।
तो मुख्तार भाई के संग हमने BOATING करी थी दो बार हम लोग हैं मुख्तार भाई, दो बार हम लोग वीडियो बना चुके हैं।
जी सर। जी सर।
तो मुख्तार भाई ये बताइए, आज सैटरडे का दिन है, संडे का दिन आने वाला वीकेंड है, तो कितनी उम्मीदें हैं आपको, कितना टूरिस्ट बढ़ेगा?
सर थोड़ा बहुत तो दिख ही रहा है और उम्मीद भी बहुत अच्छी दिख रही है। देखिए आप ये दो चार बूढ़े और ये देखिए अब तो घूम ही रहे हैं, ये बहुत अच्छा लग रहा है सर।
हाँ हाँ हाँ,
थोड़ा क्राउड बढ़ रहा है धीरे धीरे।
अच्छा,
अभी आगे पंद्रह अगस्त है तो तीन दिन की छुट्टी है, तो इसमें बहुत अच्छा रहेगा सर।
हाँ छुट्टियाँ जो है उसमें बढ़ेगा ना, उसमें बढ़ेगा।
जी सर। जी सर।
वाटर लेवल भी बड़ा अच्छा खासा हो गया है।
जी सर, पानी तो बहुत अच्छा है सर, लेके इस टाइम बिल्कुल बराबर में है, बढ़िया है।
हाँ हाँ
और थोड़ा सा अभी खोल भी दिया है सर, क्योंकि आगे को बारिश है ही थोड़ा बहुत।
हाँ, तेज हो ही रही है।
जी सर।
तो मुख्तार भाई का मेरे को एक चीज़ बड़ी अच्छी लगती है, हमेशा पॉजिटिव कमेंट करते हैं और ये चीज़ बहुत अच्छी लगती है। तो thank you so much Mukhtar भाई।
Thank you sir.
तो दोस्तों मुख्तार भाई ने मुझे ऑफ़र किया कि हम लोग चलते हैं थोड़ा सा मंदिर तक। तो बारिश में आप लोगों को भी देखने को मिलेगा कि किस तरह से BOATING का आनंद आता है। तो चलिए हम लोग भी इसका आनंद उठाते हैं, छाता हमारे पास है ही। तो दोस्तों बारिश में मैं निकल चुका हूँ मुख्तार भाई के साथ नौकायन का आनंद लेने के लिए और आप लोगों को ये दिखाने के लिए भी कि किस तरह से बारिश में BOATING करने का मज़ा आता है। तो हम लोग चलते हैं और मुख्तार भाई मेरे साथ में हैं। तो मुख्तार भाई बारिश में खैर आपको तो खैर आदत ही हो गई है, है ना?
जी जी सर, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन बहुत अच्छा मज़ा आता है।
<laughs>
व्यू देखिए आप भी, बारिश में रिमझिम बारिश हो रही है जी, इसका मज़ा अलग ही है।
रिमझिम बारिश का अलग ही मज़ा है ना। बिल्कुल बिल्कुल। तो चलिए बैक कैमरे में लेके चलता हूँ आपको। तो देखिए दोस्तों हल्की हल्की बारिश पड़ी है और बहुत तेज़ फुहारे हैं वैसे अगर कहा जाए, एकदम हल्की भी नहीं है मुख्तार भाई है।
हाँ सर, हल्की तो नहीं है सर, ये काफ़ी अच्छी है। देखिए रेनकोट पहना ही है,
रेनकोट आपने पहना हुआ है, मैंने छाता ली हुई है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखिए सामने भी टूरिस्ट दिखाई दे रहे हैं जो यहाँ पर छाता लेके BOATING करने के लिए आए हैं। और छाता तो मुख्तार भाई ज़रूर चाहिए है ना, या तो रेनकोट हो या छाता हो।
ज़रूरी है सर। जी सर।
Nainital अगर घूमना है, एंजॉय करना है इस, इस सीज़न में, है ना, तो हम हाँ BOATING करना है, घूमना है, कुछ भी करना है आपको, भूगने भीगने के लिए तो खैर कुछ भी वो नहीं है।
जी सर, BOATING का आनंद लेना है तो छाता और रेनकोट की ज़रूरत होती है। बाकी भीगना है तो उसके लिए कोई होता नहीं है।
तो देखिए इस तरफ भी यहाँ पर दोस्तों बोट्स दिखाई दे रही हैं और बहुत ही बढ़िया लग रहा है। देखिए Nainital यहाँ पर बहुत सुंदर लग रहा है इस तरफ से। तो इस तरह का Nainital का व्यू देखने के लिए आपको झील में उतरना ही पड़ेगा नाव के साथ <laughs> ऐसे नहीं। तो देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। देखिए यहाँ पर ये बोट भी आ रही है और इन्होंने तिरपाल ढकी हुई है, तो तिरपाल ढकी है, छोटा सा बच्चा भी दिखाई दे रहा है और ये बड़ा खूबसूरत सा व्यू है देखिए, और बहुत प्यारा सा दृश्य ये लग रहा है।
जी सर।
तो मुख्तार भाई जैसे कि अभी गवर्नमेंट ने जो है कंपलसरी कर दिया है है ना, लाइफ जैकेट को पहनना, हाँ तो ये ये ऐसे कैसा मानते हैं आप?
बिल्कुल सर। सर ये अच्छी बात है सर, ये आप लोगों की जो यहाँ कस्टमर आता है सर, उनकी सिक्योरिटी के लिए बहुत अच्छा है सर।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल
बाई चांस कोई तीन एक्सीडेंट हो गई तो उसके लिए बहुत अच्छा है सर। जी सर, बहुत
ज़रूरी है, है ना।
कभी ऐसा हादसा हुआ है कभी आपके?
बहुत ज़रूरी है सर। नहीं सर, ऐसा तो कुछ नहीं हुआ है सर बोट से कभी आसा, ऐसी कोई बात नहीं रहती है, क्योंकि साथ में हम लोग रहते हैं, समझाते रहते हैं सर उन्हें, इसलिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
अच्छा, हाँ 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 हाँ। अच्छा, और ये बताइए, जैसे आप लोग तो लाइफ जैकेट नहीं पहनते हैं, तो इसकी क्या वजह?
जी सर, हमें तो सर स्विमिंग आती है सर हमें।
स्विमिंग आप अच्छे स्विमर हैं ना? हाँ, तो ये बड़ा ज़रूरी है और हर कोई जो नाव वाला है वो बहुत अच्छी स्विमिंग करता है, तो ये आपने एकदम सही बात बताई। तो देखिए ये कैपिटल सिनेमा दोस्तों यहाँ पर दिखाई दे रहा है और बहुत ही सुंदर नैनी झील लग रही है इस समय बारिश में, तो बहुत ही प्यारा लग रहा है ये रिमझिम रिमझिम सी बरसात।
बारिश भी तेज हो गई है थोड़ी।
अब ये तेज़ हो गई है है ना, तो आपको छत ढक लेनी चाहिए।
हाँ जी
मैं इस तरफ वाला व्यू आपको दिखाता हूँ दोस्तों, देखिए इस तरफ कैसा लग रहा है, देखिए बहुत ही सुंदर यहाँ पर लग रहा है, तो मज़ा आ रहा है, बहुत मज़ा आ रहा है। तो हम लोग जाएंगे नैना देवी मंदिर तक और ये देखिए कैपिटल सिनेमा सामने वाली तरफ से कैसा लग रहा है, बहुत ही खूबसूरत सा ये दृश्य है। तो अगर जैसे ये चप्पू जो है इन्हें चलाने के लिए कितनी ताकत लगती है, थोड़ा बताना चाहें आप।
सर, थोड़ी ताकत तो लगती है, देखिए ये थोड़ा हाथों में छाले पड़ जाते हैं।
छाले पड़े हुए, हाँ बिल्कुल दिख रहे हैं।
यह है थोड़ा सा सर।
अगर कोई चलाना चाहे तो उसको क्या करना क्या करना चाहिए इसके लिए?
सर नॉर्मल है, वैसे पंद्रह दिन में सीख जाएगा, इतनी जल्दी तो सीखेगा नहीं, और लेकिन हम सिखाते हैं हम लोग, ऐसा नहीं है सर, कोई शौक के लिए मांगता है तो उसे दे भी देते हैं सर।
हाँ हाँ, अच्छा सिखाते भी हैं, हाँ हाँ हाँ। जैसे कि मैंने आपको बताया था एक बार पहले भी कि पुराने लोग बता रहे थे कि सात रुपये में हम पूरा घंटे के लिए लेके जा लेके जाते थे और खुद ही चलाते थे, है ना।
हाँ सर।
पहले तो यही रिवाज हुआ करता था Nainital में। तो चलिए हम लोग नैना देवी मंदिर की तरफ पहुंचने वाले हैं, तो देखते हैं वहाँ पर कैसा लगता है। देखिए दोस्तों ये जो है ये है गुरुद्वारे की बैक साइड, ये जो आप देख रहे हैं, और इसके बिल्कुल बगल में नैना देवी मंदिर है। तो अभी उधर ही को हम लोग चल रहे हैं। तो देखिए गुरुद्वारे में भी कुछ श्रद्धालु ऐसे पीछे की तरफ से यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो ये है नैना देवी मंदिर, ये है नैना देवी मंदिर। तो नैना देवी मंदिर के बिल्कुल पास हम लोग पहुँच रहे हैं। बरसात का ये मौसम है और बरसात में हम लोग BOATING कर रहे हैं, बड़ा ही मज़ा आ रहा है। देखिए ये है दोस्तों नैना देवी मंदिर, मुख्य मंदिर। तो बहुत ही सुंदर लग रहा है। हवा बड़ी तेज़ चलने लगी है अभी, तो छाता के उड़ने की संभावना है पूरी पूरी। तो देखिए नैना देवी मंदिर है दोस्तों, बहुत ही अच्छा लग रहा है। यहाँ पर से श्रद्धालु भी दिखाई दे रहे हैं, देखिए बारिश में भीगते हुए, तो बहुत बढ़िया लग रहा है यहाँ पर। और ये नेवी वालों की यहाँ पर बोट लगी रहती है। तो बारिश की जो है स्पीड बढ़ गई है, तो अब हम वापसी का रुख करेंगे। तो देखिए इस तरफ हम पिछली बार गए थे तलीताल वाली तरफ में, तो बहुत बढ़िया था। तो इस तरफ अगर आप लोगों को कैमरे में दिखाई दे रहा होगा तो बहुत स्पीड के साथ में बारिश हो रही है और बहुत बढ़िया सा लग रहा है। तो हम बैक, तो देखिए ये मैंने अपनी तरफ कैमरा कर लिया, पीछे नैना देवी मंदिर दिखाई दे रहा है, बहुत बढ़िया सा लग रहा है दोस्तों। तो बारिश जो है Nainital में लगातार सी है और बहुत सुंदर सा ये लग रहा है। BOATING आप लोग, मैं कहूँगा कि सलाह दूंगा आपको कि बारिश में BOATING आप ज़रूर करें और मुख्तार भाई के पास तो ज़रूर करें। मुख्तार भाई का नंबर भी मैंने दिया है, फिर से इनसे नंबर मांग लेता हूँ मैं। तो दोस्तों मुख्तार भाई के संग अगर आप BOATING करने के लिए आएंगे तो आपको अलग ही मज़ा आएगा, क्योंकि खास बात क्या है ना, यहाँ की बहुत नॉलेज है Nainital की, झील के किनारों की, हर एक जगह की। तो ये आपको गाइड भी करेंगे और बताएंगे भी अच्छे से। तो मुख्तार भाई अगर एक बार फिर से आप अपना नंबर दे दें तो लोग जो है आपसे संपर्क कर लेंगे। क्योंकि एक चीज़ और भी है कि मुख्तार भाई जो है गाड़ी का भी काम करते हैं मुख्तार भाई, है ना, आपके पास टैक्सी भी है तो आपको Uttarakhand भी ये घुमा सकते हैं पूरा। तो मुख्तार भाई एक बार अपना नंबर दे दीजिए प्लीज़।
मेरा नंबर है nine seven two zero one two Nine four double five.
हाँ हाँ Double five. तो इनका जो नंबर है दोस्तों आप नोट कर सकते हैं और इनसे संपर्क कर सकते हैं। Nainital आए तो BOATING इनसे ज़रूर करें इनके साथ में। तो देखिए यहाँ पर मछलियाँ भी बिल्कुल ऊपर ऊपर को दिखाई दे रही हैं। देखिए तो बिल्कुल सतह पे, ऊपरी सतह पे मछलियाँ यहाँ पर दिखाई दे रही हैं और ये है हज़ारों की संख्या में है। मैं थोड़ा सा इस तरफ से दिखाऊँ आपको तो बिल्कुल हज़ारों की संख्या में मछलियाँ जो है हमारे बिल्कुल पास में हैं। तो ये दृश्य देखने के लिए भी आप लोग जो है हाँ BOATING करने के लिए आ सकते हैं, खासतौर पर बारिश में। तो बारिश में जो है मछलियाँ ऊपर की तरफ आ जाती हैं, है ना मुख्तार भाई?
जी सर, मछलियाँ तो सर बहुत हो गई हैं और काफ़ी बड़ी बड़ी भी है सर इसमें।
हाँ हाँ, काफ़ी बड़ी बड़ी मछलियाँ भी हैं यहाँ पर,
जी सर, और इसमें एक वाइट मच्छी भी है सर, पूरी वाइट मच्छी है।
पूरी वाइट भी है।
जी सर।
अच्छा, एक बार मैंने देखी है वाइट वाली बहुत पहले, हाँ, लेकिन काफ़ी टाइम से देखी नहीं।
जी सर। जी सर। हाँ सर।
हाँ,
और सर कभी कभी एक मैंने यहाँ कछुआ भी देखा है सर, बहुत बड़ा है।
कछुआ आपने देखा है? और कछुआ मैंने भी सुना है, मैंने सुना है, लेकिन कब कि यहाँ पर।
हाँ सर। हाँ सर, बहुत कभी कभी दिखता है सर, वो बहुत सालों में देखा है कई बार, अभी हाल ही में देखा था मैंने तो।
अच्छा अच्छा, देखा है आपने।
जी सर।
हाँ, ज़्यादा रहती है, वो सौ साल तक भी जी सकता है।
और कछुए की तो लाइफ ज़्यादा रहती है तो इसलिए वो। जी सर।
अच्छा, तो देखें दोस्तों यहाँ पर जो है नाव जो है वापस आने लगी है और बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे मुझे कोई फिल्म की मैं सीन देख रहा हूँ। देखिए हाथ हिला रहे हैं यहाँ पर, कैसा लग रहा है? बढ़िया आ रहा है, मज़ा आ रहा है। चलो देखिए एंजॉय कर रहे हैं यहाँ पर BOATING.
ये हमारे भुवन भैया।
अच्छा, भुवन भैया आई हैं देखिए सामने। तो बहुत मज़ा आ रहा है दोस्तों और हवा तेज़ चलने लगी है। तो हम लोग वापस जो जा रहे हैं बोट स्टैंड की तरफ जा रहे हैं। बारिश अभी भी लगातार हो रही है। मैं थोड़ा सा ऊपर की पहाड़ियाँ दिखाऊँ, सामने वाली जो एरिया है मॉल रोड दिख रहा है, थोड़ा सा ऊपर वाली अगर मैं आपको एरिया दिखाऊँ तो देखिए बिल्कुल यहाँ पर हरियाली, कितनी ज़्यादा हरियाली हो रही है, एकदम सब कुछ हरा हरा सा हो रहा है और मॉल रोड भी जो है बड़ी खूबसूरत लग रही है। तो ये सामने वाली जो बिल्डिंग है ये बोट हाउस क्लब की बिल्डिंग है दोस्तों। तो देखिए चप्पू चलाने में जो है बहुत ताकत लगती है और बड़े वो भी है, हुनर भी है ये। तो पहले जो है लोग एक्सरसाइज करने के लिए चप्पू चलाया करते थे Nainital में, अब तो खैर ये चलन जो है कम ही हो गया है, है ना मुख्तार भाई?
जी सर। जी बिल्कुल सर, पहले लोकल लोग बहुत चलाते थे पूरी, अब शर्म जैसी लगती है सर अभी।
पहले तो लोग बहुत आते थे यहाँ पर, पहले बहुत बहुत चलाते। अब हाँ ये है कि अब थोड़ा सा चेंज हो गया है, लोग थोड़ा सा एडवांस से हो गए हैं, कुछ ज़्यादा दिखावे वाली दुनिया हो गई है, है ना।
जी सर। हाँ सर।
तो चलिए अब लोग पहुँचते हैं स्टैंड में। तो देखिए दोस्तों ये वाला आप पहचान लीजिए, क्वालिटी गारमेंट है, अभी रामलाल एंड ब्रदर्स है, कोपा कबाना के नाम से ये जगह पहले जानी जाती थी, पुराना इसका नाम था इस वाली बिल्डिंग का। तो यहीं पर ये स्टैंड है और ये शिव मंदिर है जो मॉल रोड वाला, उसके नीचे है स्टैंड। तो यहाँ पर आप आके इनसे संपर्क कर सकते हैं भाई से। तो कुछ लोग और भी आ रहे हैं अभी यहाँ पर BOATING करने के लिए। तो दोस्तों मैं आ गया हूँ मॉल रोड में, BOATING करके बड़ा ही मज़ा आया, बारिश में वाकई में BOATING करने का बड़ा मज़ा आया। तो इस तरफ हम देखेंगे तो यहाँ पर आज टूरिस्ट काफ़ी हैं क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी गाड़ियाँ दिखाई दे रही हैं, नहीं तो और दिनों जो था इतनी गाड़ियाँ नहीं दिखाई दे रही थी। मॉल रोड में काफ़ी गाड़ियाँ दिखाई दे रही हैं। तो वीकेंड में जो है Nainital में टूरिस्ट है और क्योंकि रोड्स वगैरह जो है दोस्तों एकदम सही है, अभी तक कोई लैंडस्लाइड की खबर नहीं आई है। जब भी ऐसी कोई खबर आएगी तुरंत आपको बताऊँगा। तो इस तरह की कोई खबर नहीं है अभी तक। तो देखिए मैथ्यू चर्च के आगे आ गया हूँ और इस तरफ देखिए छाता बेचने वाले भाई साहब खड़े हो गए हैं। तो छाता यहाँ पर खूब बिकती है, तो छाता भी आप लोग लेकर आ जाएं, नहीं तो यहाँ पर से ख़रीद भी सकते हैं। अभी बरसात का मौसम है और सितंबर तक Nainital में जो है बरसात होती रहती है।
तो दोस्तों मल्लीताल रिक्शा स्टैंड वाली तरफ मैं आ गया हूँ और यहाँ पर देखें लोग छाता लेके जा रहे हैं इधर उधर। ये इलेक्ट्रिक रिक्शा है यहाँ पर चल रहा है आजकल। और ये गोविंद बल्लभ पंत जी की मूर्ति है सामने की तरफ। तो इसके अंदर जो है पंत पार्क है, चलते हैं पंत पार्क की तरफ। तो दोस्तों मैं आ गया पंत पार्क में दोबारा से। यहाँ पर लोग सेट के नीचे खड़े हुए हैं छाता लेके और बारिश की स्पीड जो है बढ़ रही है। कुछ लोग बिना छाता के भी इंजॉय कर रहे हैं। तो बारिश जो बहुत है, तो थोड़ा सा मैं आप लोगों को बार बार कहता हूँ कि आप लोग जो है यहाँ पर Nainital भीगने से ख़ासतौर पर बचें, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा बीमार होने का खतरा ज़्यादा होता है। तो देखिए यहाँ पर भी छाता मिल रही है, यहाँ से भी आप लोग छाता खरीद सकते हैं। तो इस तरफ भी देखिए लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं और कुछ लोग बरसाती लेके और इस तरह से छाता लेके भी काफ़ी लोग यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ Nainital में काफ़ी टूरिस्ट है, तो शोरगुल भी आपको काफ़ी सुनाई दे रहा है। तो काफ़ी सारे लोग Nainital में आज हैं यहाँ पर टूरिस्ट। तो एक बार मैं आपको इस तरफ लेके चलता हूँ। और ये जो है स्पीड बढ़ गई है, तो थोड़ा सा यहाँ पर जूते ख़राब होने का भी ख़तरा है। और ये देखिए तो यहाँ पर ये सब छाता अपनी नाव को सब ढकने लगे हैं क्योंकि बारिश की स्पीड एकदम से बहुत ज़्यादा तेज़ हो गई है। तो चलिए हम लोग चलते हैं इस तरफ पंत पार्क में आगे की तरफ और फिर दिखाता हूँ आपको आगे क्या क्या हो रहा है। तो देखिए दोस्तों ये है खेल का मैदान। अभी किनारे तो थोड़े ख़राब हो रहे हैं, लेकिन ये जो है यहाँ पर तालाब जो बन जाता है इसके लिए कुछ नहीं करा जा रहा है, निकासी के लिए कोई व्यवस्था नहीं हो रही है। तो इस जगह पे कोई बड़ा हादसा कभी हो जाएगा यहाँ पर किनारे पे, तो उसके लिए कौन जिम्मेदार रहेगा ये पता नहीं। तो देखिए सामने नगर पालिका है, जामा मस्जिद है और इस तरफ जो है लोग दिखाई दे रहे हैं, टूरिस्ट भी हैं, लोकल भी हैं, तो एंजॉय कर रहे हैं इस मौसम को। तो चलिए आगे चलें। देखिए दोस्तों ये मैं हूँ कैपिटल सिनेमा के आगे, ये है कैपिटल सिनेमा। तो फिल्म लगी है गदर टू और ओ my God, तो दोनों ही लगी हुई है यहाँ पर। अलग अलग टाइमिंग्स होगी, तो आप लोग ऑनलाइन पता कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह का यहाँ पर दृश्य है। देखिए तो बारिश तेज़ है, छाता भी कभी कभी उड़ जा रही है, कुछ लोग तो बिना छाता के भी घूम रहे हैं। खैर तो चलिए हम लोग चलते हैं आगे की तरफ। तो दोस्तों देखिए मैं आ गया इस तरफ पार्किंग वाली तरफ में। पार्किंग में आज काफ़ी गाड़ियाँ दिखाई दे रही हैं और यहाँ पर एक सौ अठारह रुपये देने होते हैं अपने बाइक लगा कार लगाने के लिए और बाइक लगाने के लिए पच्चीस रुपये देने होते हैं। तो दोस्तों ये है Nainital का गुरुद्वारा और गुरुद्वारे के बगल में है भोटिया मार्केट। तो भोटिया मार्केट, तिब्बती मार्केट और चाट पार्क से तीन ये मार्केट मिलके बनी है। एक बज के बीस मिनट का समय है अभी। और देखिए यहाँ पर काफ़ी सारे टूरिस्ट बारिश में भी दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया आज वीकेंड में काफ़ी टूरिस्ट हैं। तो वीकेंड में जो है यहाँ पर टूरिस्ट काफ़ी रहते ही हैं Nainital में। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं, बो भाई मुझे दिख गए हैं सामने की तरफ, तो चलिए बात करते हैं उनसे। तो दोस्तों बो भाई मिल गए। बो भाई नमस्कार।
नमस्कार नमस्कार।
तो बो भाई एक बात बताइए, आज जो है सैटरडे का दिन है, वीकेंड है ये अभी फ़िलहाल दो दिन, तो काफ़ी सारे लोग हमें दिखाई दे रहे हैं। तो बहुत सारे लोग जो हैं आना भी चाहते हैं और नहीं आ पा रहे हैं बारिश की वजह से, डर डर रहे हैं। तो थोड़ा सा उन लोगों को आप क्या बताना चाहेंगे?
वीकेंड्स में हमारे पास भीड़ रहता है क्योंकि टूरिस्ट लोग काफ़ी आते हैं, बढ़ोतरी होती है।
हाँ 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 हाँ
आ, बारिश तो हो ही रही है। बारिश होने पर आ, क्या करना है क्योंकि आपने किट्स लेके आना है, आ, छाता, रिंग सूट वगैरह।
अच्छा, हाँ हाँ
रोड अभी ठीक है, मेरे ख्याल से काला डूंगी रोड थोड़ा बंद है, हल्द्वानी वाला खुला है।
अच्छा, कालाडूंगी की रोड बंद है?
हाँ, कल शाम शाम को हुई है, बंद हुई है।
अच्छा, नहीं वो तो खुल गया वो तो।
हाँ, खुल गया होगा। मुझे शाम के टाइम पे सात बजे करीबन बंद हो चुकी थी, अभी सुबह खुली होगी।
हाँ हाँ अच्छा अच्छा अच्छा, खुल गया अभी।
खुल जाती है, यहाँ ज़्यादा देर तक रोड ब्लॉक नहीं रहता क्योंकि आ, सारे डोजर लोग वहाँ खड़े हैं और मिनटों पहले ही ख़त्म हो जाता है।
हाँ, ऐसा ज़्यादा देर होता नहीं। हम्म अच्छा, हाँ वहाँ पर वो चलती रहती है जैसे भी।
तो जो भी आने वाले हैं आइए, और थोड़ा सा अवॉइड करना चाहते हैं तो एक परसेंट के लिए कर सकते हैं। अगर प्लान कर चुके हैं तो आप आइए, रिंग सूट वगैरह छाता लेकर आए, घूमे। बहुत ही मज़ा आ रहा है यहाँ का वेदर देखने में। बारिश में तो खैर मज़ा आता ही है।
तो देखिए बारिश में ही मैं आगे की तरफ आ गया। नैना देवी मंदिर आपको मैंने उस तरफ से दिखाई ही दिया था। तो ये है सामने गेट। तो हम लोग चलते हैं दोस्तों इसी तरफ वापस और बो भाई के पास चलते हैं, वीडियो को एंड करते हैं। उससे पहले थोड़ा सा मैं आपको दिखा दूं, ये वाली जो मार्केट है, आप सोचते होंगे इसे अवॉइड करता हूं, लेकिन ये बहुत नैरो मार्केट है, इसकी वजह से मैं थोड़ा सा वीडियो बनाने में थोड़ा झिझकता हूँ यहाँ पर, क्योंकि लोगों से टकराने का थोड़ा ख़तरा थोड़ा ज़्यादा होता है। तो ये तिब्बती मार्केट है और तिब्बती मार्केट में आप लोग जा सकते हैं। बहुत अच्छी यहाँ पर कपड़े मिलते हैं, परफ्यूम मिलते हैं, बहुत अच्छी सी मार्केट है। ये सामने जो है यहाँ पर छाता मिलते हैं बहुत अच्छे इन इन दुकानों में। तो चलिए बो भाई के पास चलते हैं और वीडियो को एंड करते हैं दोस्तों। अनमोल भाई जो है बो भाई की दुकान में ही आ गए हैं। तो अनमोल भाई, पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद कल के gift के लिए।
Thank you thank you thank you.
तो आ, दोस्तों वीडियो को हम लोग एंड कर रहे हैं। उससे पहले आपको बताएं कि पहले अनमोल को आप कुछ कहना चाहेंगे कि Nainital में जो लोग टूरिस्ट आ रहे हैं क्या सावधानियां बरतनी चाहिए उन्होंने?
ठीक है देखिए अभी तो मौसम कहते बरसात वाला चल ही रहा है, तो सितंबर तक का ये मैं चलता ही है, मानसून का सीज़न चलता ही है।
हाँ हाँ
तो आपकी देखिए बरसात तो ऐसी रहेगी कंटिन्यू, तो आपको देखना है कि, कि आपको किस अपनी सुविधा के अनुसार कहते देखना है कि किस तरीके से आप आते हैं।
हाँ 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 अच्छा, तो
जिस समय अलर्ट दिया जाता है उस समय कहते हैं जितना हो सके अपने को रोक लीजिए, बाद में कहते हैं नॉर्मली आ सकता है, कोई कोई प्रॉब्लम नहीं।
रोक लीजिए, चलिए आ सकते हैं, चलिए
अभी भी कोई ऐसी दिक्कत होने का कोई दिक्कत नहीं है, जबकि अलर्ट उतार रखा है तो कोई ऐसी कोई रोड दोनों तरफ की खुली हुई है, भवाली वाली भी खुली है, आ सकते हैं, पूछ सकते हैं, इनसे क्वेश्चन कर सकते हैं जितना चाहे।
हाँ हाँ बिल्कुल। चलिए, तो बहुत बहुत धन्यवाद अनमोल। तो हर बार वीडियो को हम लोग एंड करते हैं और उससे पहले हम लोग बोलते हैं
कूड़े को कूड़ेदान में डालें, जहाँ तक आपको डस्टबिन ना मिले अपना कूड़ा अपने पास रखें। आपसे रिक्वेस्ट है।
बिल्कुल। तो दोस्तों जहाँ भी आपको डस्टबिन मिलता है वहाँ पर आप लोग कूड़े को डालें, भले एक टॉफ़ी का छोटा सा रैपर भी क्यों ना हो, तो डस्टबिन में ही उसे डालें तो अच्छा होगा। अपने बच्चों को भी ये सिखाएं आने वाला, ताकि हमारा जो हमारी पीढ़ी है वह सफाई के सफाई को सीख पाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को एंड कर रहे हैं, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।